सावन का दूसरा सोमवार एवं शेवालों पर उम्री शुदालों की भीड गोरखपूर के सभी मंदरों पर शुदालों सुबा से लाइन लगा कर बावान शीव के जला विशेक करने पहुँचे चाहे बात गोरखपूर के प्राचीन मंदर जहर खंडी की बात हो या फिर मानसरोवर की जहां भगवान शीव खुद अपने होने का स्वपन दे कर मंदर का निर्माड कराया गोरखपूर में वैसे तो हजारों की संख्या में शीव मंदर है और इन सभी मंदरों में भगवान शीव को भक्त गरजल चढ़ा कर भोले को परसंद कर अपनी मुरादें पूरी करते हैं और मंदर की ही करें तो यहां के खुद सन्रचन परदेश के मुखमतर योगी अधित में राजा को बताया और जब राजा सुबा उठकर उस जगा जाड़ियों को हटा कर देखे तो यहां एक भगवान शीव का शीव लंग मौजूद था तवी से उसी जगा पर भगवान शीव का भाव्या मंदिर राजा माहन सिंग ने बनवाया जो यहां मौजूद है जिसे सीम योगी आधितनात एक ने रूप दे रहे हैं यहां पर आने वाले भक्तों की माने तो यहां सावन के दिन महाशी रातरी के दिन जला चड़ कर भगवान भोले को परसंद करते हैं यहां पर जो भी कोई मनते मांगता है उसकी मनते पूरी होती हैं इस मौके पर गोरपुन किके प्राचीन काल का मंदिर है और इसका इतिहास है कि ऐसा माना जाता है कि यहां मान सींग जी आए वे थी और मान लाठी द्वारा इस पोखरे का नवी निर्माड हुआ था और भगवान ने दर्संदी आप इसे पोखरे में अस्थान करते समय और उहां मांसंग ने ही इसे इस पोखरे से ही शुलिञ की अस्थापना करगे यहां प्राचीन मंंदिर की नाम से जहना गया ये गोरखपूर के एक इतीहास में एक इसका अलग अस्थान है दूसरा यहां लोग आते हैं अपनी मनते पांते हैं यहां नुस्ठान पुजा होता है और यहां इस जिले से नहीं बाहर के जिले से ही भी लोग यहां आते हैं और दरसन करते हैं बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा है, बहुत बरकत होती है, हम लो तो बहुत दिन से आते हैं, हाँ, हमारा है, बहुत अच्छा पुजा होती है, उद्राविलिसेग में दूर, माध्ध, गंगा जल, इसे से हम लो उद्राविसे कराते हैं, हाँ, वो पूरा हो जाती है, ब झाल झाल